Hi guys, this is Babita and welcome back to my channel The Divine Light Tarot. Guys, आज का जो वीडियो है इसका टॉपिक आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि हम किस टॉपिक को लेकर आज रीडिंग कर रहे हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि आपको देखकर लोगों की neendein क्यों उड़ी हुई हैं, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखेंगे। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। साथ साथ अगर आप Personal reading लेना चाहते हैं तो WhatsApp नंबर ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से मुझे मैसेज कर सकते हैं। साथ साथ मेरा टैरो का एडवांस कोर्स जो है वो 15 जुलाई से स्टार्ट होने वाला है और ये 3 महीने का कोर्स रहेगा। जिन्होंने बेसिक, अ, किया हुआ है, बेसिक बिगिनर कोर्स, वो इस कोर्स को कर सकते हैं। और इसका एनर्जी एक्सचेंज जो है वो है छः हज़ार छः सौ छियासठ रुपये, means double six double six, six thousand six hundred sixty six. अगर आप 6 जुलाई से पहले अगर पेमेंट करते हैं तो इस कोर्स का पेमेंट जो है वो छः हज़ार छः सौ छियासठ रुपये रहेगा। अगर 6 जुलाई के बाद करते हैं तो ये जो है नाइन डबल फाइव रहेगा, sorry triple five, nine thousand five hundred fifty five रहेगा, है ना। और ये सर्टिफाइड कोर्स है, आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाएगा आफ्टर कंप्लीशन द कोर्स। तो चलते हैं हमारी रीडिंग की ओर और, और देखते हैं कि आपको देखकर लोगों की neendein क्यों उड़ी हुई हैं, आपको देखकर लोगों की neendein क्यों उड़ी हुई हैं, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखेंगे। आपको देखकर लोगों की neendein क्यों उड़ी हुई हैं, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखने वाले हैं। तो यहाँ पर पहला कार्ड आ गया है मैजिशियन। आपको देखकर लोगों की neendein क्यों उड़ी हुई हैं, आपको देखकर लोगों की neendein क्यों उड़ी हुई हैं। रेंडमली एक कार्ड निकालूंगी, आएगा टू ऑफ कप्स। आपको देखकर लोगों की neendein क्यों उड़ी हैं। Two of pentacles, two two की एनर्जी हो सकता है, two two number master number है, ड-, डबल वन, अ, जो है मास्टर नंबर है, डबल टू मास्टर नंबर है, हो सकता है आपको मास्टर नंबर दिख रहा हो। किंग ऑफ कप्स का कार्ड है। आपको देखकर लोगों की neendein क्यों उड़ी हुई हैं, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखेंगे। फाइव ऑफ कप्स, Aapko dekhkar logo ki neendein kyun udi हुई हैं? Queen of swords, eight eight of pentacles, five of sorry seven of cups. Aapko dekhkar logo ki neendein kyun udi हुई हैं? Six of cups and king of pentacles. Aapko dekhkar logo ki neendein kyun udi हुई हैं? Judgement, ten of cups, lovers, three of cups and bottom of the deck जो आ रहा है वो आ रहा है the emperor. तो सबसे पहले बात करते हैं आपकी राशियों की। आपकी राशि मिथुन हो सकती है, आपकी राशि कन्या हो सकती है, आपकी राशि मकर हो सकती है, आपकी रा-, राशि कर्क, वृश्चिक, मीन हो सकती है। ये आपकी राशि हो सकती है। आपकी राशि मेष हो सकती है। आपकी डेट ऑफ बर्थ का मंथ जनवरी हो सकता है, फरवरी हो सकता है, मई हो सकता है, जून हो सकता है, जुलाई, अगस्त, अक्टूबर, मार्च, ये आपकी डेट ऑफ बर्थ के मंथ हो सकते हैं। तो अब हम देखते हैं कि आपको देखकर लोगों की neendein क्यों उड़ी हैं। अगर हम ओवरऑल एनर्जी की बात करें तो आप के लिए जो एनर्जी निकल कर आ रही है the emperor की एनर्जी है। आप बहुत ही एक, अ, पावरफुल पोजीशन पर दिखाई दे रहे हो इस समय। जहाँ पर भी हो आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो और जहाँ पर भी आप काम कर रहे हो या जिस भी क्षेत्र में कर रहे हो, चाहे जॉब हो, चाहे बिजनेस हो, चाहे प्रोफेशन हो, उसमें आप बहुत ही बढ़िया काम कर रहे हो, जिसके कारण आपको नेम, फेम, रिकॉग्निशन और अप्रिसिएशन मिल रहा है। इस कारण से हो सकता है। और आप बहुत स्टेबल एनर्जी में दिखाई दे रहे हो, बहुत वो वाली एनर्जी कि कोई आपको हिला नहीं सकता, स्टेबल एनर्जी में। इस कारण से आपके आसपास के जो भी लोग हैं उनकी neendein जो है उड़ी हुई हैं। बहुत पावरफुल पोजीशन में आप दिखाई दे रहे हो। The magician की एनर्जी है, आपके अंदर वो इच्छा शक्ति है, आपके अंदर वो पोटेंशियल है कि आप किसी भी जो आपके आइडियाज़ होते हैं उनको आप रियलिटी में चेंज कर सकते हो। जो भी आपके सपने हैं उसको आप फुलफिल कर सकते हो, पूरे कर सकते हो। बहुत कॉन्फिडेंट एनर्जी में हो। इस कारण से आपके जो आसपास के लोग हैं उनकी neendein उड़ चुकी हैं।
बहुत बैलेंस्ड एनर्जी है, चाहे रिलेशनशिप की बात करूं, चाहे करियर की बात करूं, चाहे फाइनेंसेस की बात करूं, बहुत जो है हारमोनी दिखाई दे रही है, बैलेंस्ड एनर्जी है। साथ साथ आप एक अथॉरिटिव अथॉरिटेटिव पोजीशन पर बैठे हुए दिखाई दे रहे हो। मतलब आपने आपके गोल्स, आपके जो रिश्ते हैं, जो भी चीज़ आप चाहते हो, जो भी आपकी इच्छा है, जो भी आपकी फीलिंग्स है, जो भी आपकी डिज़ायर्स है, उसको आपने पकड़ के रखा है। मतलब आपका फुल कंट्रोल है अपनी लाइफ पर। आप किसी भी चीज़ को अपनी लाइफ में कंट्रोल कर सकते हो। वो विल पावर है आपका, क्रिएटिविटी है, साथ साथ फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी है। जो हो गया सो हो गया, आप पीछे मुड़कर नहीं देख रहे हो। पहले जो एनर्जी थी आपकी वो इस तरह की थी, हो सकता है पास्ट में आपकी एनर्जी ऐसी रहा रही हो कि आप पास्ट की चीज़ों में खोए रहते थे, पास्ट में कुछ अनफेवरेबल इंसिडेंट हुए, कोई एक्सपीरियंस हुए तो उसको लेकर आप परेशान रहते थे, लेकिन अब नहीं। अब जो हो गया सो हो गया, आप इतना पास्ट के ऊपर फोकस नहीं करते, आप प्रेजेंट के ऊपर फोकस करते हो। साथ साथ जो भी काम करते हो ना उसमें अपना हंड्रेड परसेंट देते हो, मेहनत करते हो, चाहे पढ़ाई कर रहे हो, चाहे जॉब कर रहे हो, चाहे बिजनेस कर रहे हो, उसमें अपना हंड्रेड परसेंट देना है। इस पोजीशन पर हो, भले ही पास्ट में आपने अपनी लाइफ में बहुत अप्स एंड डाउन्स, बहुत स्ट्रगल्स देखा हो, बहुत कुछ नेगेटिव देखा हो, लेकिन अब आप उन चैलेंजेस से बहुत कुछ आपने सीखा है, उन चीज़ों से, बुरे एक्सपीरियंस से बहुत कुछ लेसन आपने लिया है और आप अब अच्छा बुरा अपना बहुत अच्छे से समझते हो। किसी भी बात पे आपको किसी के ऊपर निर्भर होने की आवश्यकता नहीं है। आप इतने चतुर, इतने चालाक, इतने समझदार हो गए हो कि आप अपनी ज़िंदगी के निर्णय खुद ले सकते हो। इंडिपेंडेंट थिंकर, आप जो आपको बोलना है आप बोल देते हो, जो कहना है मतलब स्ट्रेट फॉरवर्ड, आप किसी से डरते नहीं हो, निडर एनर्जी है, फ्रीडम लवर हो, मतलब बहुत फ्री दिखाई दे रहे हो हर चीज़ में। आपको किसी की तरफ झुकने की आवश्यकता नहीं है, किसी का अप्रोच लेने की आवश्यकता नहीं है। इस कारण से आपके आसपास के लोगों की neendein उड़ चुकी हैं। आप बहुत इंटेलिजेंट हो, अपनी इंटेलिजेंस को कहाँ यूज़ करना है, कैसे यूज़ करना है, कैसे यूटिलाइज करना है, ये आपको बहुत अच्छे से पता है।
साथ साथ यहाँ पर मेहनत आप बराबर करते हो और भले ही उसका फल आपको देर सवेर मिलता हो, लेकिन आप बिल्कुल अपना हंड्रेड परसेंट देते हो, अपना हंड्रेड परसेंट आप देते हो और उसका रिवार्ड भी आपको कहीं ना कहीं भले देर सवेर मिलता है पर मिलता ज़रूर है। सेवन ऑफ कप्स का कार्ड है। आप हो सकता है हर चीज़ में हो सकता है बहुत अच्छा, बहुत कुछ अच्छा कर रहे हो, मीन्स आपको नेम फेम मिल रहा हो, आपके रिश्ते अच्छे हो, आपके पास प्रॉपर्टी हो, पैसा हो, हर चीज़ आप अचीव कर रहे हो, नेम फेम रिकॉग्निशन, इस कारण से जो है आपके आसपास के लोगों की neendein उड़ चुकी हैं। किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। बहुत प्रोफेशनल हो गए हो, बहुत प्रैक्टिकल हो गए हो, बहुत प्रैक्टिकल वे में सोचने लगे हो। सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड है। अपने आसपास अपने रिश्तों को बचा कर रखते हो, अपने रिश्तों का ख्याल रखते हो, अपना फैमिली को टाइम देते हो। Family is very important for you. Ten of cups का भी कार्ड आ रहा है। तो यहाँ पर इस कारण से भी आप अपने रिश्तों को कैसे संभालना है आपको बखूबी आता है। सेलिब्रेशन का कार्ड है, थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है। आप जो है हो सकता है कम्युनिटी में आप ये कह सकते हैं अपना योगदान किसी ना किसी चीज़ में देते हो, बहुत एक्टिव वर्कर हो आप कम्युनिटी के लिए, आपके समाज के लिए, सोसाइटी के लिए। इस कारण से भी आपके आसपास के लोगों की neendein उड़ी हुई हैं। साथ साथ द लवर्स का कार्ड है। चॉइसेस हैं आपकी लाइफ में, आप अपनी लाइफ में चॉइसेस रखते हो, किसी इंसान के ऊपर डिपेंड नहीं रहते, किसी चीज़ के ऊपर डिपेंड नहीं रहते, हर चीज़ में आप चॉइसेस रखते हो अपने लिए, ये नहीं तो वो, वो नहीं तो ये। तो इस कारण से भी आपके आसपास के जो लोग हैं उनकी neendein उड़ चुकी हैं, क्योंकि आप बहुत कुछ अच्छा कर रहे हो। जजमेंट का कार्ड है, स्पिरिचुअल अवेकनिंग हो रही है और ये कह सकते हैं आपके कर्मा, जो पास्ट में आपने कर्मा किए थे उनका फल आपको मिल रहा है, इसलिए आपकी सक्सेस का बिगुल खुद एंजल्स, खुद ईश्वर बजा रहे हैं। मतलब आपको सक्सेस मिल रही है कहीं ना कहीं, आपको ईश्वर का आशीर्वाद मिल रहा है, ब्लेसिंग्स मिल रही है, क्योंकि जब कर्मा अच्छे होते हैं तो उसका फल कहीं ना कहीं हमें अवश्य ही मिलता है। तो यहाँ पर इस कारण से भी आपकी लाइफ में गॉड की ब्लेसिंग्स आपको मिल रही है, ईश्वर का आशीर्वाद आपको मिल रहा है, इस वजह से भी जो है आप ग्रो कर रहे हो, आगे बढ़ रहे हो। कुछ कार्ड्स और हम लेंगे।
न्यूमरोलॉजी guidance से लेंगे कुछ कार्ड्स। और ये जो रीडिंग है Collective reading है, Timeless reading है। जब कभी भी कोई इस रीडिंग को देखेगा ये किसी ना किसी के साथ रिजोनेट अवश्य ही करेगी। हेल्थ, हेल्थ हो सकता है आपकी बहुत अच्छी हो। प्राइड, मतलब आप अपने आसपास के लोगों के लिए प्राइड बन गए हो। लोग आप पे, आपके ऊपर गर्व करते हैं, आपके सोसाइटी वाले, आपके कलीग्स, आपके कोवर्कर्स, आपके फैमिली मेंबर्स आपके ऊपर गर्व महसूस करते हैं। आप ऐसे काम करते हो जो कि उनको गौरवान, गौरवान्वित, क्या बोलते हैं, गौरवान्वित करते हैं, है ना। तो मतलब प्राइड, प्राउड फील कराते हो आप अपने आसपास के लोगों को। सेल्फ डिसिप्लिन का कार्ड है, बहुत डिसिप्लिन में रहते हो, ये भी एक गुण हो सकता है। बहुत डिसिप्लिन्ड पर्सनालिटी हो सकते हो। डोमेस्टिक हार्मनी, परिवार में हो सकता है हार्मनी हो, अपने परिवार को लेकर चलते हो। एडवेंचर, कुछ ना कुछ एडवेंचर वाले कार्य कर रहे हो जो आम लोग नहीं कर सकते। इसी कारण से आपकी लाइफ में अबंडेंस आ रही है। तो डेफिनेटली आपके आसपास के जो लोग हैं वो उनकी neendein उड़ चुकी हैं। कंपैशन का कार्ड है, आप लोगों के मेन जो आपका ये कह सकते हैं, देखिए शेडो कार्ड आ रहा है कम्युनिकेशन, और कंपैशन आ रहा है बॉटम ऑफ the deck. तो कंपैशन बहुत है, लोगों के लिए दया का भाव बहुत है। जब हम अपने आसपास के जीव जंतु चाहे कोई भी हो इंसान, जब हम उन पे दया करते तो ईश्वर हमेशा हमारे प्रति उदार रहता है, है ना। हमेशा हमारे प्रति जो है एक काइंडनेस रखता है, हमेशा हमारी गलतियों को माफ़ करता है, हमारे पर दया बरसाता है। साथ साथ कम्युनिकेशन बहुत अच्छा हो सकता है आपका। आप बहुत अच्छे से लोगों से कम्युनिकेट करते हो, चाहे वो छोटा हो चाहे बड़ा हो। आप लोगों में भेदभाव नहीं करते कि ये छोटा है या बड़ा, उस हिसाब से नहीं, आप सबको एक समरूप समझ के बात करते हो। इसी कारण से आपकी तरफ, अ, हो सकता है बहुत लोग आपको मानते हो, आपकी रिस्पेक्ट करते हो, आप बहुत पॉपुलर हो अपनी सोसाइटी में।
तो इस कारण से आपके आसपास के लोगों की neendein उड़ी हुई हैं। तो ये थी रीडिंग। I hope ये रीडिंग आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर कीजिए। Thank you so much for watching my video. Har Har Mahadev, Shri शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम साई राम, जय माता दी, राधे राधे।